हेलो गाईज, वेलकम टू माई चैनल मोनिका दुबे आज मैं आपके साथ खोया पीठा रेसेपी सेयर करने वाली हूँ चलिए स्टार्ट करते हैं हमें एक बरतन में हाफ लिटर मिल्क लेना है और इसे बॉयल करना है हमें इसे गाड़ा होने तक अच्छे से बॉयल करना है और लगातार इसे चलाते ही रहना है आप देख सकते हैं ये थीक होने लगा है अब हम इसमें सूगर एट करेंगे और इसे फिर से अच्छे से गाड़ा कर लेंगे हमें इसे लगातार चलाते ही रहना है आप देख सकते हैं ये थीक होने लगा है ये बन चुका है हम इसे कटोरी में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे अब हमें इसी कड़ाई में पानी लेना है और पानी को अच्छे से बॉयल करना है अब हमें चावल का आटा लेना है मार्केट में ये इसली अवेलेवल है और इसे गर्म पानी से अच्छे से गुंद लेना है हमें इसमें ठंडा पानी का यूज नहीं करना है हमें ऐसा छोटा सा लोई बनाना है और इसमें चावल काटा लगा लेंगे और इसे कटोरी का सेब देंगे और इसमें खोया एड़ करेंगे हमें इसमें अधिक खोया फिल नहीं करना है नई तो steam के वक्त ये सारा बाहर निकल जाएगा देखिए मैंने इसे सेप दे दिया है हमें ऐसा सेप देना है अब हमें इसे steam करना है हमें steam करने के लिए इडली का स्टेंड लिया है अब हम इसमें पीठा को उपर में रख देंगे और इसे 20 मिनट्स के लिए steam करेंगे मीडियम फ्लेम में चलिए इसे बंद करते हैं steam होने के लिए छोड़ देते हैं 20 मिनट्स हो चुका है हमारा पीठा बंचुका है गाइज अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, सेर और सस्क्राइब करें थांक यू सो मच